दोस्तों, इस Video में हम बात करने वाले हैं कि किस तरीके से आप अपना digital voter ID card download कर सकते हैं। इसके लिए आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं, आप अपने कंप्यूटर, लैपटॉप या mobile से खुद ही बैठ के घर पे डाउनलोड कर सकते हैं। इसको जानने के लिए अब मैं आपको सीधा वेबसाइट पे लिए चलता हूँ। इसके लिए आपको www.nvsp.in पे आ जाना है। दोस्तों, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके आप लिंक ओपन करके इस पेज पे आ सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये वाला पेज खुलने के बाद आपको यहाँ देखिए राइट साइड में एक ऑप्शन दिख रहा है लॉगिन वाला, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए, अगर आप इस पे पहली बार आ रहे हैं लॉगिन करने, यहाँ लॉगिन मांग रहा है लॉगिन करने के लिए। अगर आप इस पेज पे पहली बार हैं, इस वेबसाइट पे पहली बार आ रहे हैं, तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ register as a new user, इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने देखिए इस तरीके का पेज आएगा। यहाँ पे आपको mobile number डालना, उसके बाद यहाँ कैप्चा कोड डाल के आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद इस तरीके से आपके सामने देखिए यहाँ इंटरफेस खुल के आएगा। देखिए यहाँ लिखा हुआ रिसेंड ओटीपी, यहाँ पे आपको ओटीपी डाल के यहाँ वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप उस पर क्लिक करते हैं, आपके सामने देखिए इंटर पासवर्ड का एक ऑप्शन आएगा, वहाँ पे आप अपना पासवर्ड डाल के उसको सबमिट कर दीजिएगा। दोस्तों, ये जो आपका mobile number है वही आपका यूज़र नेम हो जाएगा, जो आप पासवर्ड डालेंगे वही आपका पासवर्ड हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ फिर से लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इस तरीके से अपना यूज़र नेम भरना और पासवर्ड डालना। यहाँ कैप्चा कोड डालने के बाद आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर उसी तरीके का इंटरफेस खुल के आएगा जिस तरीके से आपके सामने पहले खुला था। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे देखिए पहला वाला ऑप्शन लिखा हुआ है इपिक डाउनलोड, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद देखिए आपसे यहाँ मांग रहा है इपिक नंबर, जो आपके Voter Id के ऊपर लिखा होता है, एस आई वाई करके जी वाई एल, कुछ लोगों में यू पी छत्तीस ऐसे करके लिखा रहता है। ये वाला नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ आपको अपना स्टेट सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, देखिए आपके सामने कुछ इस पूरे Voter Id की आपकी डिटेल्स यहाँ आ जाएगी। यहाँ अप्लीकेंट का नाम आ जाएगा, पिता का नाम और यहाँ आपका इपिक नंबर। उसके बाद नीचे यहाँ देखिए लिखा हुआ है EPIC download facility only available with unique registered mobile number to facility update to your mobile number. ये वाला ऑप्शन आपके नीचे आएगा। उसके बाद आपको नीचे जाना, नीचे जाने के बाद यहाँ देखिए आपसे मांग रहा है, यहाँ देखिए mobile number के लिए, यहाँ पे जो आपके Voter Id पे रजिस्टर्ड mobile number है वो आपका नंबर का फोर डिजिट यहाँ नीचे दिखेगा। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, देखिए यहाँ पे आपके mobile पे एक Voter Id एक ओटीपी जाएगी, वो ओटीपी डाल के आपको यहाँ वेरीफाई वाले ऑप्शन पे टिक कर देना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपका दिख रहा है ओटीपी वेरिफिकेशन डन सक्सेसफुली। वापस फिर यहाँ पे कैप्चा कोड डालना है और डाउनलोड इपिक वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है।
थोड़ा सा यहाँ पे वेट करेंगे। वेट करने के बाद आपका Voter Id download हो जाएगा। अगर दोस्तों आपके mobile में, आपके Voter Id में आपका mobile number रजिस्टर्ड नहीं है तो किस तरीके से आप अपने Voter Id में mobile number रजिस्टर्ड कर सकते हैं, उस वीडियो का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वहां से जाके उस वीडियो को आप देख सकते हैं। दोस्तों कैसी लगी वीडियो कमेंट करके बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।